नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। आज हम जो सेंटेंस सीखने वाले हैं वो बाध्यता, अनिवार्यता और आवश्यकता से संबंधित है। इस प्रकार के सेंटेंस हैज और हैव का यूज करते हुए बनाए जाते हैं। तो चलो पहले सेंटेंसेस देखते हैं कुछ, उसके बाद देखेंगे उसका स्ट्रक्चर। मुझे स्टेशन जाना है। Hard word station, S T A T I O N. English बनाते हैं इसकी, I have to go to station. Next sentence देखते हैं, मुझे यह पुस्तक पढ़नी है। I have to read this book. Next sentence देखते हैं, उसे अस्पताल जाना है। अस्पताल के लिए इंग्लिश में वर्ड है hospital, H O S P I T A L, hospital. English बनाते हैं, he has to go to the hospital. Sentence देखते हैं, रमन को यह पाठ याद करना है। याद करना, इसके लिए इंग्लिश में वर्ड है learn, L E A R N, learn means याद करना। पाठ या अध्याय के लिए इंग्लिश में वर्ड है lesson, L E double S O N, या फिर chapter, C H A P T E R. इसका इंग्लिश देखते हैं, Raman has to learn this lesson. Next sentence देखते हैं, मुझे स्कूल जाना है या मुझे स्कूल जाना ही है, दोनों के लिए एक ही सेंटेंस बनेगा, I have to go to school. अब देखते हैं इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले हमने इसमें रखा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के जस्ट बाद में हमने रखना है हैज या हैव. हैज रखा जाता है जब हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होता है, और जब सब्जेक्ट प्लूरल होता है तो हम रखते हैं हैव, और जस्ट उसके बाद में हमें इन्फिनेटिव लगाना है, मतलब हैज या हैव के जस्ट बाद में हमें टू लगाना है और टू के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करना है। इज, एम और आर का यूज करते हुए भी हम इन्फिनेटिव के साथ सेंटेंस बनाते हैं, लेकिन उनमें बाध्यता, अनिवार्यता और आवश्यकता नहीं होती। जब कभी सेंटेंस में बाध्यता, अनिवार्यता और आवश्यकता का भाव व्यक्त करना हो तो हम हैज और हैव के साथ इन्फिनेटिव का यूज करते हुए सेंटेंस बनाते हैं। अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, मुझे प्रतिदिन सुबह पाँच बजे उठना पड़ता है, या मुझे प्रतिदिन पाँच बजे उठना ही पड़ता है, या मुझे प्रतिदिन पाँच बजे उठना होता है। ये सभी सेंटेंस हैं जो एक ही प्रकार से बनाया जाता है, एक ही इसका स्ट्रक्चर होगा। इसकी इंग्लिश देखते हैं, I have to get up. उठने के लिए वर्ड यूज किया जाता है गेट अप।
G E T U P get up at five in the morning. Next sentence देखते हैं। उसे रोज़ाना बाजार जाना पड़ता है। रोज़ाना के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है daily, D A I L Y, daily मतलब रोज़ाना। बाजार के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है market, M A R K E T, market means बाजार। He has to go to the market daily. Next sentence देखते हैं। राधा को खाना भी बनाना पड़ता है। खाना बनाना, इसके लिए यूज किया जाता है word prepare, P R E P A R E, prepare मतलब खाना बनाना या चाय बनाना। खाना बनाने के लिए कुक भी यूज किया जाता है। चलो इसका इंग्लिश देखते हैं। Radha has to prepare food. Next sentence देखते हैं। मुझे कपड़े धोने पड़ते हैं। हार्ड वर्ड धोने के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है wash, W A S H, wash. और कपड़ों के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है clothes, C L O T H E S, clothes मतलब कपड़े। चलो इसकी इंग्लिश बनाते हैं। I have to wash clothes. Next sentence देखते हैं। विद्यार्थियों को अपना कमरा साफ करना पड़ता है। विद्यार्थियों के लिए इंग्लिश में वर्ड है students, S T U D E N T S. और साफ, साफ करने के लिए वर्ड यूज किया जाता है clean, C L E A N, clean मतलब साफ या साफ करना। चलो इसका इंग्लिश बनाते हैं। Students have to clean their room. Next sentence देखते हैं। हम सबको सुबह प्रार्थना करनी पड़ती है। हम सब के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है we all, W E V A W L all, we all मतलब हम सब। सुबह के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है morning, M O R N I N G, morning मतलब सुबह। प्रार्थना करना, इसके लिए वर्ड यूज किया जाता है offer prayer, O double F E R, offer prayer, P R A Y E R. चलो इसकी इंग्लिश बनाते हैं। We all have to offer prayer in the morning. Next sentence देखते हैं। गीता को सुबह चाय बनानी पड़ती है। चाय बनाने के लिए भी क्या यूज किया जाता है? Prepare, P R E P A R E, prepare यानी बनाना। चाय के लिए वर्ड यूज किया जाता है tea, T E A, tea means चाय। चलो इसका इंग्लिश बनाते हैं। Geeta has to prepare tea in the morning. Next sentence देखते हैं। रोशन को सुबह व्यायाम करनी पड़ती है। व्यायाम के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है exercise, E X E R C I S E. इसका सेंटेंस बनाते हैं। Roshan has to exercise in the morning. Next sentence देखते हैं। मेरे दादाजी को प्रतिदिन दवा लेनी पड़ती है। प्रतिदिन के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है daily, D A I L Y, daily मतलब रोजाना या प्रतिदिन। दवा के लिए इंग्लिश में वर्ड है medicine, M E D I C I N E medicine मतलब दवा। इसका इंग्लिश बनाते हैं। My grandmother has to take medicine daily. Next sentence देखते हैं। मुझे सुबह से शाम तक कार्यालय में काम करना पड़ता है। इसका इंग्लिश बनाते हैं। I have to work from morning to evening in the office. Next sentence देखते हैं। मुझे ऑफिस पैदल जाना पड़ता है। Hard word office, O double F I C E, office मतलब कार्यालय। पैदल के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है on foot, O N on, F double O T foot, on foot मतलब पैदल। इंग्लिश बनाते हैं। I have to go to office on foot. Next sentence देखते हैं। मुझे उसका इंतज़ार करना पड़ता है। इंतज़ार के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है wait, W A I T. इसका इंग्लिश बनाते हैं। I have to wait her. Next sentence देखते हैं। मुझे मेरे भाई को पढ़ाना पड़ता है। हार्ड वर्ड छोटा भाई, इसके लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है younger brother, Y O U N G E R younger, B R O T H E R brother, younger brother मतलब छोटा भाई। पढ़ाना के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है teach, T E A C H teach मतलब पढ़ाना। इसका सेंटेंस बनाते हैं। I have to teach my younger brother. Next sentence देखते हैं। उसे पशु चराने पड़ते हैं। चराने के लिए वर्ड यूज किया जाता है graze, G R A Z E graze मतलब चराना। पशु, पशु के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है animal, A N I M A L S animals यानी पशु। चलो इसकी इंग्लिश बनाते हैं। He has to graze animals. Next sentence देखते हैं। सुरक्षा गार्ड को पूरी रात जागना पड़ता है या जागते रहना पड़ता है। हार्ड वर्ड सुरक्षा के लिए यूज किया जाता है इंग्लिश में security word, S E C U R I T Y security मतलब सुरक्षा। गार्ड के लिए वर्ड यूज किया जाता है। गार्ड की स्पेलिंग है G U A R D guard. पूरी रात, पूरी रात के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाएगा whole night, W H O L E whole night, N I G S T whole night मतलब पूरी रात। जागना या जागते रहना, इसके लिए वर्ड यूज किया जाएगा stay awake, S T A Y stay, A W A K E awake, stay awake मतलब जागना या जागते रहना। इंग्लिश बनाते हैं इसकी। The security guard have to stay awake the whole night. Negative sentence किस प्रकार से बनाते हैं इसका, चलो इसका स्ट्रक्चर देखते हैं। सबसे पहले हम रखते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के जस्ट बाद में हमें रखना होता है हैज़ या हैव, और इसके तुरंत बाद हमें रखना होता है नॉट. जो नेगेटिव है तो नॉट आना ही है, और नेगेटिव के जस्ट बाद में हमें रखना होता है टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मतलब इन्फिनेटिव। इसका एक सेंटेंस देखते हैं। सुरक्षा गार्ड को पूरी रात नहीं जागना पड़ता है। The security guard has not to stay awake the whole night. Interrogative sentence इसका बनाते हैं तो इसका स्ट्रक्चर होगा हैज और हैव, ये सब्जेक्ट से पहले आ जाएंगे, उसके बाद में सब्जेक्ट रखा जाएगा, सब्जेक्ट के जस्ट बाद में टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मतलब इन्फिनेटिव रखा जाएगा और उसके बाद में क्वेश्चन मार्क। चलो इसका एक सेंटेंस और बनाते हैं। क्या सुरक्षा गार्ड को पूरी रात जागना पड़ता है? Has the security guard to stay awake the whole night और फिर लास्ट क्वेश्चन मार्क। इस प्रकार से हमने कुछ सेंटेंसेस देखे, लेकिन आपको इन्हीं सेंटेंस पे नहीं रुकना है। इस प्रकार के और कई सारे सेंटेंस बनाने हैं और उनकी प्रैक्टिस करना है। अच्छे से इंग्लिश बोलने के लिए, fluent English बोलने के लिए आपको इस प्रकार के कई सारे सेंटेंसेस बनाने होंगे और उनकी प्रैक्टिस करनी होगी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you very much.